नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे आज की नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? ये ठीक ही होंगे। भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। आज हम लोग दोस्तों बात करने वाले हैं paytm postpaid के बारे में कि दोस्तों अगर आप लोग paytm postpaid के यूज़र हैं और आप लोगों को paytm postpaid इस्तेमाल करने पर दोस्तों Convince Charge अगर देना पड़ता है तो आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि paytm postpaid पर दोस्तों कुछ यूज़र्स ऐसे भी हैं जहां पर उनको दोस्तों paytm postpaid इस्तेमाल करने पर कोई भी Convince Charge जो है वो नहीं देना पड़ता है। जिन लोगों को Convince Charge देना पड़ता है दोस्तों उनको साथ में जीएसटी भी देना पड़ता है, और जिन लोगों को दोस्तों Convince Charge नहीं देना पड़ता है उनको ना ही कोई जीएसटी देना पड़ता है, ना ही कोई Convince Charge देना पड़ता है। वो जितना अमाउंट इस्तेमाल करते हैं उतना ही अमाउंट दोस्तों उनको वापस जो है देना पड़ता है। यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीनशॉट जो है तो दिख रहे होंगे। यहाँ पर मेरे पास दो सब्सक्राइबर्स के अलग अलग स्क्रीनशॉट है, जहाँ पर दोस्तों दोनों को ही limitincrease के लिए ऑफर आया था। तो यहाँ पर एक को तो दोस्तों Convince Fee लगाई जा रही थी दो परसेंट, आप लोगों को दिख रहा होगा Convince Fee टू परसेंट, और दोस्तों सेकंड वाले को जो कन्वीनियंस थी वो फी थी वो बिल्कुल जीरो थी, आप लोगों को दिख रहा होगा Convince Fee ज़ीरो परसेंट। अब यहाँ पर दोस्तों दोनों में डिफरेंशिएटिव क्या है कि एक को Convince Fee लगाई जा रही है और दूसरे को जो है Convince Fee नहीं लगाई जा रही है। और आप लोग अगर चाहते हैं कि आप लोगों को भी Convince Fee ना लगाई जाए तो इस वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा। तो दोस्तों बता दूं, अगर वीडियो पे नए हैं, चैनल पे नए हैं तो वीडियो कर दिए लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि मेरी वीडियोस की अपडेट जो है वो आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर paytm postpaid वालों ने, फिर ये कहिए paytm वालों ने अपने कस्टमर्स को तीन कैटेगरीज में दोस्तों जोड़ रखा है। एक कैटेगरी दोस्तों होती है लाइट, सेकंड कैटेगरी दोस्तों है मिनी, और थर्ड कैटेगरी है डिलाइट। अगर दोस्तों आप लोग paytm postpaid डिलाइट की यूज़र हैं तो आप लोगों को एक रुपया भी Convince Fee नहीं देनी पड़ेगी, कोई भी चार्जेस जो है नहीं देने पड़ेंगे। डिलाइट यूज़र कैसे बनना है इसके बारे में आगे चलकर बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग paytm postpaid के लाइट या फिर दोस्तों आप लोग जो है मिनी यूज़र हैं तो यहाँ पर आप लोगों को paytm postpaid यूज़ करते टाइम एक से लेकर तीन परसेंट तक का Convince Fee देना पड़ सकता है। साथ में आप लोगों को जीएसटी भी जो है देना पड़ेगा। आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा why I am being charge a convenience fee. यहाँ पर दोस्तों सेक्शन होता है, बताया जाता है कि आपको चार्ज क्यों लगाया जा रहा है। For Paytm lite and mini users convenience fee can vary from one percent to three percent plus GST. यानी लाइट एंड मिनी यूजर्स के लिए दोस्तों वन परसेंट थ्री परसेंट का यहाँ Convince Fee है प्लस जीएसटी है, depending upon the users transaction history and charge as per agreement sign between customers and lender. It charge on the net monthly spends. यानी कि आप लोगों को जो paytm postpaid Limit मिली है उसमें जितनी लिमिट आप लोग इस्तेमाल करते हैं उसी पर आप लोगों को चार्जेस जो है लगाया जाता है। And added to your bill generated on first of next month, यानी हर महीने की एक तारीख को दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर ये चार्जेस जो हैं लगाए जाते हैं।
अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि paytm postpaid का डिलाइट कस्टमर कैसे बनना है। दोस्तों जिन लोगों की paytm पर, नॉर्मल paytm पर, not paytm postpaid, जिन लोगों की दोस्तों नॉर्मल paytm पर या फिर paytm पेमेंट्स बैंक में दोस्तों जो ट्रांजैक्शन है बहुत ज़्यादा होती है, लाइक आप paytm को बहुत ज़्यादा ही इस्तेमाल करते हैं, तो आपके चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं कि आप paytm के डिलाइट कस्टमर जो है वो बन जाएंगे। साथ ही अगर आप लोगों का सिबिल स्कोर जो है दोस्तों वो अच्छा है, अच्छा मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो paytm postpaid में आप लोगों को क्रेडिट लिमिट भी अच्छी मिलेगी, limitincrease के ऑफर भी मिलते रहेंगे, Convince Charge भी नहीं लगाया जाएगा और आप लोग paytm postpaid के डिलाइट कस्टमर जो है बन जाएंगे। जब भी दोस्तों आप लोग paytm postpaid पर लिमिट लेने के लिए अप्लाई करते हैं तो आप लोगों ने अपना पैन कार्ड नंबर जो है वेरीफाई करवाना होता है। तो आपके पैन कार्ड नंबर डालते ही आपके हिस्ट्री पास की पूरी डिटेल्स यहाँ पर इन लोगों को मिल जाती है कि आपने पास में कहाँ कहाँ से लोन ले रखा है, ऑन टाइम रिपेमेंट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो अगर आपके पैन कार्ड पर बहुत ज़्यादा दोस्तों लोन्स है, दोस्तों बहुत ज़्यादा आपने रिपेमेंट लेट करी है, तो आपके चांसेस बहुत कम हो जाते हैं कि आप डिलाइट कस्टमर बने, आप मिनी यूज़र बन जाएंगे या फिर लाइट यूज़र बन जाएंगे और ऐसे में आपको क्रेडिट लिमिट भी कम दी जाती है और चार्जेस भी लगाए जाते हैं। वहीं एज़ कंपेयर डिलाइट यूज़र्स को क्रेडिट लिमिट भी अच्छी दी जाती है, साथ में चार्जेस भी नहीं लगाए जाते हैं। तो दोस्तों paytm ट्रांजैक्शन ज़्यादा कीजिए, paytm के केटीएम अकाउंट को इस्तेमाल कीजिए जो paytm का पेमेंट बैंक है, तो आपके चांसेस बढ़ जाएंगे कि आप लोग paytm के डिलाइट कस्टमर जो है बन जाए। यहाँ पर दोस्तों बता दूं कि paytm डिलाइट कस्टमर्स को कोई भी Convince Charge नहीं देना पड़ता है। तो जितना अमाउंट इस्तेमाल करते हैं paytm postpaid के लिमिट का, उतना ही उनको रिपेमेंट करना पड़ता है। लेकिन paytm lite and mini users को दोस्तों एक से लेकर तीन परसेंट तक की Convince Fee देनी पड़ती है, साथ में जीएसटी दोस्तों अलग से पे करना पड़ता है। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसी लगी, कोई भी क्वेश्चन तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आप लोगों को रिप्लाई दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।